नौईडा में पती ने अपने कराटे चैंपियन पत्नी पर बेरहमी से मारपीट का रोप लगाया। जानकारी के मताबिक पेड़ित पती नौईडा के सेक्टर 19 में अपने पत्नी के साथ रहता है। दोनों के शादी माई 2019 में हुई थी। शादी के बाद से दीपक और उसके पत्नी के बीच आए दिन जगड़ा होने लगा। कई बार दीपक के पत्नी ने उसे बेरहमी से पीटा। 25 जनवरी को भी दोनों के बीच विवाद हुआ। उस दोरान दीपक की कराटे चैंपिन पत्नी ने उसके टांगे तोड़ा ली। उसकी बीवी यही नहीं रुकी उसे पीट पीट कर अधमरा भी कर दिया। जिसके बाद दीपक के पता ने उसे इलाज के लिए स्पिताल में भरती कराया। दीपक का कहना है कि उसके पत्नी कराटे चैंपिन होने के बाद कहती है और इसी बात का फायदा उठाते हुए वो उसे बहुत पीटती है। लेटा हूँ भी ने जाए जाने रहा हुए तो पीछे से जो बैठी है को कर रही हो में पतनी है। मुझे अपने बारे में बहुत कुछ बताती है पता नहीं मेरे को है सचा ही क्या है सचा ही क्या है तो क्या किक मारी है। बहें दीपक के पिता का कहना है कि शादी के बाद से ही उसके पत्नी उसे बेरहमी से पीटती है दीपक का पहले से ही लाज भी चल रहा था जो पता है कि उत्या है और धाना है तो अपस में मार रपीट कर रही थी हो इसके परहावी होगे रखी दीपक में तो पहले भी एक्षिनेट हुआ थीम तो तिम प्रेक्चरें के उत्या और बलेड प्लॉट है की उसने टाक्राटा, इसको पता नी क्या फांके ने बिढ़ा है तो इसके बिढ़ा नहीं पत の desk? इसकी वाइफ सेPM तो पर एसे अमना करे लह बहुत है, पहले 2-3 पर आज ने बीस पर अबलाइब उसने पर काता है पिलाल दीपक ने प्टिम पत्नी के खिलाफ पुलीस में शिकायत की है उसने पुलीस से गुहार लगाई है कि उसे उसके पत्नी से बचालो नहीं तो वो उसके साथ कुछ गलत नगर दे नॉडा से ललित पंडित के रिपोर्ट पंजाब केसरी टीवी कर दो कर दो कर दो